हाँ और this is the Rex and welcome to Raxomaniac. तो free fire में चली है maintenance break एक new patch update के साथ, और इस free fire patch update का नाम है booyah day. तो free fire booyah day नई patch update में क्या खास होने वाला है, क्या क्या नई चीज़ें आने वाली हैं, क्या क्या नए चेंज होने वाले हैं और क्या खास होने वाला है। तो आप जैसे आज free fire game open करते हैं, आपके सामने दिखेगी free fire maintenance break booyah day patch notes. तो booyah day patch update में क्या खास होने वाला है, चलिए बताते हैं आपको फुल डिटेल में। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो पसंद आए तो लाइक का बटन जरूर दबाना और अगर आप मेरे चैनल पे नए आए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलना और साथ में बेल नोटिफिकेशन टैप करके ऑल कर लेना, जिससे आपको मेरे आने वाले हर वीडियो के बारे में जानकारी मिलती रहेगी। मैं लाता रहता हूँ free fire के लेटेस्ट न्यूज़ अपडेट, इवेंट्स के बारे में जानकारी और भी बहुत एक्साइटिंग वीडियोज़। तो free fire की maintenance break में क्या खास होने वाला है, एक तो नया वेपन आ रहा है जिसका नाम है पैराफेल और ये एआर गन है और ये क्लासिक और क्लैश स्क्वाड में आपको देखने को मिलेगी। और साथ में सीजन थ्री रैंक स्टार्ट हो रहा है क्लैश स्क्वाड का, जिसमें आपको गोल्डन फमास की स्किन मिलेगी चौबीस नौ को। और free fire में आएगा एक न्यू इवेंट जिसका नाम है booyah day, जो पच्चीस दस को आपको देखने को मिलेगा free fire गेम में। तो चलिए बात करते हैं PatchNotes में इस patch update में क्या चेंज होने वाला है, क्या खास। तो चलिए चलते हैं free fire की ऑफिशियल वेबसाइट पे। यहाँ आपको free fire patch update के PatchNotes देखने को मिलेंगे। Booyah day clash squad season three rank आने वाला है, जिसमें आपको गोल्डन फमास भी देखने को मिलेगी। और साथ में तो क्लैश स्क्वाड में स्टोर में भी एडजस्टमेंट हुई है और साथ में मशरूम या हॉरिजा लाइन जब हम लेते हैं तो उसकी भी अब साउंड में चेंज किया गया है। और जैसे प्रोटेक्शन पॉइंट हमारे होते तो फ्यूअर पॉइंट्स हमें प्लेटिनियम रैंक फोर के बाद देखने को मिलेंगे। और साथ में वेपन और बैलेंस, थोड़ा weapons में चेंज हुआ है और उनमें बैलेंस किया गया है। तो सबसे पहले चेंज देखने को हमें मिलेगा, लेकिन उससे पहले न्यू वेपन पैराफल आ रहा है, जिसमें आपको देखने को मिलेगा डैमेज 48 की और मैगजीन 30 एमओ के, और साथ में रेट ऑफ फायर थोड़ा कम है और अटैचमेंट में इसमें मजल, फॉरग्रिप, स्टॉक, मैगजीन और स्कोप ये सब जैसे आम एयर गन में लगता है वो लगेगा। तो ये नया वेपन हमें देखने को मिलेगा पैराफिल। इसके साथ ही एक और नया वेपन आ रहा है जिसका नाम है फ्लेम थ्रोअर। ये न्यू वेपन क्लोज रेंज और इंडोर सिचुएशन में बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है और साथ में ग्लू बॉल के कवर को तोड़ने के लिए भी बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है। इसकी डैमेज जो है वो 15 है और मिनिमम 10 है, रेंज इसकी 4 है, रेट ऑफ फायर 0.6 है, लेकिन ये फ्लेम थ्रोअर वेपन जो है वो रिलोड नहीं हो सकता है। और आपको चेंज देखने को मिलेगा ग्रेनेड में। ग्रेनेड में ये चेंज देखने को मिलेगा कि उसकी जो लुक है वो थोड़ी चेंज कर दी गई है। तो आप स्क्रीन में देख सकते हैं कि ग्रेनेड की कैसी लुक होने वाली है, एक्टिव स्किल की कैसी लुक होने वाली है और टीम बूस्ट की कैसी लुक होने वाली है। तो ये न्यू फीचर चेंज होने वाले हैं और साथ में पी नाइन्टी में चेंज होने वाला है।
तो पी नाइनटी में चेंज होने वाला है, उसका रेट ऑफ फायर जो है वो प्लस थ्री परसेंट जो है वो बढ़ा दिया गया है और मिनिमम स्प्रेड जो है वो टेन परसेंट माइनस किया गया है। और एम फोर्टीन की डैमेज में भी चेंज किया गया है, जिसमें डैमेज जो है 58 की जगह 59 की गई है और मिनिमम डैमेज जो है 30 की जगह 25 की गई। और साथ में एम वन फोर की रेस स्कोर में minus one percent rate of fire भी किया गया है। और साथ में चेंज हो रहा है प्लाज्मा गन में, इसमें प्रिसाइज शॉट जो है वो चार की जगह छः मिलेंगे और साथ में स्प्रिट वाइल मूविंग में माइनस इलेवन परसेंट चेंज देखने को मिलेगा। और साथ में सबसे डेडली बायोमेट्रिक स्कोप के साथ कार 98 गन की चेंजेस आपको देखने को मिलेगी। जो हमारा बायोमेट्रिक के साथ एम असिस्ट का जो रेडियस था वो अब माइनस कर दिया गया है। अब हमें एम असिस्ट रेडियस में माइनस थर्टी परसेंट जो है चेंज देखने को मिलेगा। और बात करते हैं ग्लाइडर की, तो ग्लाइडर में चेंज ये देखने को मिला था कि लॉन्ग टाइम तक हम हवा में रह सकते थे और किसी भी लोकेशन में जा सकते थे। अब यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी इसमें चेंजिंग। तो ग्लाइडर में कम हुआ है मैक्सिमम फ्लाइट एल्टीट्यूड जो 38 की जगह 14 कर दिया गया है। नेक्स्ट चेंज देखने को मिलेगा आपको स्कैन में। स्कैन में यहाँ पे आपको अब जो व्हीकल हैं वो भी अब आपको स्कैन में दिखने वाले हैं कि व्हीकल मैप में कौन सी लोकेशन में है। free fire की patch update booyah day में आपको देखने को मिलेगा characters में चेंज, जिसमें जैक करेक्टर जिसकी जो एबिलिटी थी कि मैगजीन की कैपेसिटी को जो है वो 25% तक रिलोड कर सकता था जब एनिमी नॉक होता, तो अब यहाँ पे चेंज देखने को मिलेगा, रिलोडिंग कैपेसिटी आपको मैक्सिमम 45% तक मिलेगी और ये सब आपकी पिस्टल, ए आर, एस एम जी और एस जी गन में होगी। नेक्स्ट चेंज जो एक बग फिक्स है वो होने वाला है क्रू करेक्टर में। क्रू करेक्टर का एक बग चला था, जैसे कि क्रू करेक्टर की एबिलिटी को हम यूज करते थे तो एनिमी की लोकेशन का तो पता चलता था, लेकिन एनिमीज को क्रू करेक्टर की लोकेशन का भी पता चलता था। तो अब ये चेंज होने वाला है। अब आप क्रू करेक्टर की अगर एबिलिटी यूज करते हो तो एनिमीज को आपकी लोकेशन का पता नहीं चलेगा। नेक्स्ट चेंज हो रहा है एक gamemode में, जिसमें ट्रेनिंग ग्राउंड में आपको नए फीचर देखने को मिलेंगे, जिसमें व्हीकल्स की पोजीशन और हॉन्क में चेंज है। न्यू प्राइवेट मूवी थिएटर आपको देखने को मिलेगा, न्यू मिनी गेम टारगेट सेट भी आपको देखने को मिलेगी। तो ये सब चेंज देखने को आपको मिलेगा ट्रेनिंग ग्राउंड gamemode में। अब बात करते हैं द अरेना, ये नई चीज आपको देखने को मिलेगी इस नई patch update के बाद। The arena ये एक स्पॉइन आइलैंड है जो आपको देखने को मिलेगा मैप में। मैप में एक नई लोकेशन द अरेना के नाम से ये क्लासिक और रैंक में आपको देखने को मिलेगी। अब बात करते हैं सिस्टम चेंज की कि free fire की नई patch update के बाद सिस्टम में क्या चेंज हो रहे हैं, क्या नए features आ रहे हैं। तो सबसे पहले आपको चेंज देखने को मिलेगा आर्मरी में। एक आपको नया ब्रांड न्यू आर्मरी मेनू देखने को मिलेगा। जैसे आपके पास कोई स्किन है, कलेक्शन है, आप उस वेपन की स्किन को 360 डिग्री तक घुमा के भी उसके स्क्रीनशॉट ले सकते हो। एक आपको नया कलेक्शन का जो आपके पास स्किन है, आर्मरी स्टोर है, उसमें चेंज देखने को मिलेगा, जिसके आप अच्छे से स्क्रीनशॉट लेके सोशल मीडिया में भी शेयर कर सकते हो। और नेक्स्ट चेंज और नया फीचर है upload setting and H U D in Free Fire cloud. आपको free fire क्लाउड में एक स्टोरेज मिलेगा जिसमें आपकी कोई कस्टम एच यू डी है और आप जैसी नई अपडेट आएगी तो आपको नए कस्टम एच यू डी मिलेंगे, लेकिन आप उसको स्टोरेज करके रख सकते हो, अपलोड कर सकते हो अपनी कस्टम एच यू डी को। तो ये नया चेंज देखने को मिलेगा। और बैकपैक सेटिंग में भी चेंज हो रहा है, तो बैकपैक में चेंज ये है कि अब आप इन गेम अपने बैकपैक को शॉर्ट कर सकते हो और साथ में बग फिक्स हुए हैं और optimization हुई है, जिसके बारे में मैं आपको बताता हूँ। तो ग्लू बॉल में चेंज किया गया है, जो प्लेयर्स का मॉडल डिस्प्लेस होता था वो अब डिस्प्लेस नहीं होगा। और साथ में मशरूम नो भी मार्केट, अब मशरूम को जो है आप मार्क कर सकते हो, पिन कर सकते हो, जैसे आप किसी और आइटम्स को free fire में अपनी पिन करके टीममेट्स के साथ शेयर करते थे। और बहुत ही खास आपको optimization देखने को मिलेगा सेटिंग में, जो कि जैसे हम गेम खेलते थे या हम मर जाते हैं या हम किसी एनिमीज को स्पेक्टेट करने लग जाते हैं तो वहाँ पे सेटिंग का मेनू हमारा नहीं खुलता था। तो अब सेटिंग का मेनू आप गेम में खेलते हुए, स्पेक्टेट करते हुए, डेड करते हुए भी देख सकते हो। और free fire के स्टोर आर्मरी में भी चेंज आपको देखने को मिलेगा, जिसमें आपको फिल्टर फंक्शन एक नया देखने को मिलेगा। और साथ में जैसे हम किसी मोड में खेलते हैं, एमबीपी आता है, क्लैश स्क्वाड और जैसे और भी मोड हैं, तो उनमें जो है एमबीपी की डिस्प्ले में भी आपको चेंज देखने को मिलेगा, एक नई लुक में देखने को मिलेगा। और जीप के मॉडल में भी थोड़ा चेंज किया गया है, जिसमें थोड़ी optimization हुई है, जिसको आप इस नई patch update के बाद देख सकते हो। और साथ में आपको ऑप्टिमाइज्ड दिखने को मिलेगा जो हमारा करेक्टर स्किल है। जैसे हम किसी करेक्टर का स्किल यूज करते थे वो डिस्प्ले में आता था, वो भी अब थोड़ा ऑप्टिमाइज कर दिया गया है। तो ये सब चेंज होने वाला है free fire की आज की नई patch update booyah day में, जो कि आपको देखने को मिलेगी। तो free fire में ये maintenance break नई patch update के लिए चली है और ये पाँच बजे तक चलने वाली है। लेकिन आपको google play store में इसकी नई अपडेट कुछ देर बाद मिल जाएगी, लेकिन maintenance break जो है वो पाँच बजे तक ही चलेगी। तो यही है खास free fire की नई patch update booyah day में। उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आई होगी, तो लाइक का बटन जरूर दबाना और अगर आप मेरे चैनल पे नए आए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलना और साथ में बेल नोटिफिकेशन टैप करके ऑल कर लेना, जिससे आपको मेरे आने वाले हर वीडियो के बारे में जानकारी मिलती रहेगी। मैं लाता रहता हूँ free fire के लेटेस्ट न्यूज़ अपडेट, इवेंट्स के बारे में जानकारी और बहुत एक्साइटिंग वीडियोज़। तो मिलते हैं बहुत जल्द अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and happy hunting.